अगर आप एक इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट हो और अपना music रिलीज करते हो तो आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वीडियो अगर आप नहीं देखोगे तो शायद आप अपनी नॉन interactive स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म्स की music की royalties ना क्लेम कर पाओ। ये सुनने में काफी कॉम्प्लेक्स लगा होगा, बट ये बहुत ही बेसिक चीज है जो मेरे सारे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स को पता है ऑलरेडी। और जो कंपनी ये royalties कलेक्ट करती है वहां पर अपने सॉन्ग्स को रजिस्टर कैसे करना है वो हम आज इस वीडियो में स्टार्टिंग से एंड तक देखेंगे। तो बिना स्किप करे पूरी वीडियो देखिएगा और आप सब क्लियरली समझ जाएंगे। Hello guys, welcome back to the channel. मैं हूं sirgamma और ये वीडियो पार्ट है मेरी यूट्यूब वीडियो सीरीज का all about music business for independent artist. और अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो मैं एक Music प्रोड्यूसर हूं, एक audio engineer and a music business coach. मैं सबको music business की वो नॉलेज, वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूं जो यूजुअली कहीं अवेलेबल नहीं है पब्लिकली, और जिन लोग को ये बातें पता भी है वो अपने पास छुपा के रखते हैं। मुझे आज तक समझ नहीं आया कि उससे बेनिफिट किसको और क्यों होता है, बट वो सारी चीजें मैं यहाँ पर खुले में पब्लिकली अपने चैनल पर सबको बता रहा हूँ। और स्पेशली इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट जो खुद से अपना music रिलीज करते हैं, उन्होंने अपनी रॉयल्टी स्ट्रीम अच्छे से अलाइन नहीं करी होती और ऐसी बहुत सारी चीजें होती हैं। तो ये सारे टॉपिक्स आपको मेरी इस पूरी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, जिसका लिंक आप यहाँ ऊपर देख सकते हो। एटलीस्ट वीडियो के टॉपिक जरूर देखिएगा प्लेलिस्ट खोल के, आपको खुद से इंटरेस्ट आएगा और आप पूरी प्लेलिस्ट टॉप टू एंड देखेंगे, ट्रस्ट मी। तो बिना आपका और टाइम लिए चलते हैं हम आज की वीडियो पे, which is how to register your songs on SoundExchange. सबसे पहले soundexchange क्या है, मैं इस वाले सेक्शन में ज्यादा टाइम नहीं लूंगा आपका, क्योंकि उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी बहुत डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, जो यहाँ पर जाकर आप देख सकते हो कि what is soundexchange, वो क्या काम करती है और वहां पर अपना अकाउंट कैसे बनाना है, वो सारी चीजें आप इस वीडियो में ऑलरेडी देख सकते हो। आज की वीडियो इज फोकस्ड ऑन की उस प्लेटफॉर्म पर अपने सॉन्ग्स को रजिस्टर कैसे करना है, क्योंकि soundexchange पे सॉन्ग्स रजिस्टर करने का जो प्रोसेस है वो काफी डिफरेंट है बाकी हर प्लेटफॉर्म से, कुछ अलग चीजें मिलेंगी आपको करने को, और वो सारी चीजें अब हम चेकआउट करेंगे सिस्टम पे कि कैसे करते हैं। बट उससे पहले छोटी सी बेसिक डिटेल दे रहा हूं। soundexchange एक ऐसी टाइप की रॉयल्टी क्लेम करती है जो और कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर या पब्लिशर या प्लेटफॉर्म या ऑर्गेनाइजेशन नहीं कर सकती, which is non interactive streaming platforms की रॉयल्टी। और इसका मतलब डिटेल में जानने के लिए ये वाली वीडियो जरूर चेकआउट कीजिएगा कि soundexchange क्या है और रजिस्टर कैसे करना है वहां पे। जब वो कर लें फिर उसके बाद यहां पर आके अपने सॉन्ग्स को soundexchange पे कैसे रजिस्टर करना है वो इस वीडियो में सीखिएगा। Let's get on to the system. Okay, तो जैसे कि अब आप देख सकते हो मैंने soundexchange के अंदर अपना लॉगिन कर लिया है अकाउंट, और ये मेरा डैशबोर्ड है। इसमें मैं माई कैटलॉग कैटेगरी पे आ गया हूँ अभी। हर बार जब भी आपका नया सॉन्ग रिलीज होगा आपको उसे soundexchange पर रजिस्टर करना है, और ये बिल्कुल फ्री है। I don't see कि इसके अंदर क्या हार्म है, क्या नेगेटिव पॉइंट है कि आप लोग ना करें। सिर्फ आलस हो सकता है, और आलस नहीं होना चाहिए अगर आपको सक्सेसफुल होना है आगे जाके। तो यहाँ पर आपको जाना है माई कैटलॉग में, फिर आपको सबसे पहले सबमिट करनी है रिकॉर्डिंग। हम जाएंगे सबमिट रिकॉर्डिंग्स में। उसके बाद यहाँ पर ऐड रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देख सकते हो, आपको ऐड करनी है रिकॉर्डिंग। इसके अंदर आपको सारी डिटेल्स डालनी है अपनी रिकॉर्डिंग के बारे में। आर्टिस्ट का नाम क्या है, आर्टिस्ट का नाम ये है, सॉन्ग का टाइटल क्या है? सॉन्ग का टाइटल ये है। I S R C number, let's suppose ये I S R C number है। जॉनर क्या है गाने का? Hip hop. ड्यूरेशन क्या है गाने की? ये एग्जैक्टली देखकर बताइएगा जो final output master wave file निकली है उसकी ड्यूरेशन क्या है। लेट्स सपोज मैं कहता हूँ मेरे गाने की ड्यूरेशन है तीन मिनट इक्कीस सेकेंड्स। फिर वर्जन कौन सा है, वर्जन को आप छोड़ दो, आप इसमें लिख सकते हो ओरिजिनल या live version, studio recorded, whatever, but इसे छोड़ रहा हूँ मैं अभी। डेट ऑफ रिकॉर्डिंग इस किस दिन ये रिकॉर्ड हुआ था, अप्रॉक्सीमेटली अपने आइडिया से डेट डाल सकते हो। और डेट ऑफ फर्स्ट रिलीज की पहली बार ये रिलीज कब हुआ, और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन सॉन्ग रिलीज होने के बाद ही होती है। फर्स्ट थिंग, सॉन्ग रिलीज होने से पहले आप अपने सॉन्ग को यहाँ रजिस्टर SoundExchange पे नहीं कर सकते। आज है ट्वेंटी फोर्थ मार्च, तो लेट्स सपोज ये आज ही रिलीज हुआ है। कंट्री ऑफ मास्टरिंग हमारे केस में है इंडिया, कंट्री ऑफ रिकॉर्डिंग भी इंडिया। पब्लिशर कौन है, इस केस में पब्लिशर मैं ही हूँ। अगर आप नहीं जानते पब्लिशर क्या होता है, पी लाइन क्या होता है, सी लाइन कॉपीराइट्स क्या होते हैं, तो प्लीज़ यहाँ पर एक दो वीडियोस मेंशन कर रहा हूँ मैं कार्ड्स में, वो वीडियोस जाकर ज़रूर देखिएगा, आपको अच्छे से आइडिया मिल जाएगा इन सारी चीज़ों का डिटेल में। अगर आप music industry में हो तो आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। This is the first rule of thumb. किसी भी धंधे में आप घुसते हो, उस धंधे की नॉलेज नहीं होगी तो कैसे काम करोगे। पी लाइन, पी लाइन किसके पास है? मेरे केस में sirgamma के पास ही है पी लाइन। कंपोजर्स कौन कौन है, इसमें कंपोजर्स मैं हूँ और लेट्स सपोज मैं अपने एक फ्रेंड का नाम डालता हूँ, हम दो कंपोजर्स हैं इसमें। I S W C, I S W C अभी आपको नहीं मिला होगा अगर रिसेंटली रिलीज हुआ है। I S W C एक वो कोड होता है जो आपको आपका पी आर ओ या परफॉर्मेंस राइट्स ऑर्गेनाइजेशन देती है जब आप वहां पे अपना सॉन्ग रजिस्टर करते हो तो। और अगर पी आर ओ नहीं जानते क्या होता है तो उसके ऊपर बहुत जल्दी एक वीडियो आने वाली है इंडिया के पी आर ओ पे, और वहां रजिस्टर कैसे करें, वो वीडियो बहुत क्रेजी होने वाली है, मिस मत कीजिएगा। Country of first release world wide, क्योंकि हम सारी वर्ल्ड में इकट्ठे रिलीज कर रहे हैं अपने सॉन्ग को एक ही टाइम पे, तो we'll select world wide. Copyright owner जो है इसका वो कौन सी कंट्री से है, हमारे केस में इंडिया से है। उसके बाद बेसिस ऑफ क्लेम, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है समझनी कि आप जो इसको क्लेम कर रहे हो अपनी रिकॉर्डिंग को, वो किस बेसिस पे कर रहे हो। आप इसके लिरिसिस्ट हो या कंपोजर हो या इस ऑडियो को ओन करते हो। दो चीजें होती हैं, एक होता है कि आप कंपोजर हो या लिरिसिस्ट हो, दूसरी चीज होती है आप इस रिकॉर्डिंग के ओनर हो। तो जैसे कि एफ सीरीज, एफ सीरीज एक music लेबल है, उन्होंने गाना निकाला रोनी कक्कड़ के साथ, ठीक है। तो अब रोनी कक्कड़ जो है वो उसके गाने के कंपोजर हैं, लेकिन उस गाने का ओनर एफ सीरीज है, रोनी कक्कड़ नहीं है। रोनी कक्कड़ इज कंपोजर और लिरिसिस्ट, लेकिन ओनर इज एफ सीरीज। तो ओनर और कंपोजर्स या ऑथर्स में फर्क होता है। अब बेसिस ऑफ क्लेम, आप कॉपीराइट ओनर हो या ऑथोराइज्ड कलेक्शन डिजाइनी हो, मतलब कि आपको कॉपीराइट के ओनर ने ऑथोराइज किया हुआ है कि आप कलेक्शन कर सकते हो उनके बिहाफ पे, लेकिन हमारे केस में हम इंडिपेंडेंट है तो हम खुद ही कॉपीराइट ओनर है। परसेंटेज क्लेम, आप कितना परसेंटेज ओन करते हो, hundred percent. Rights begin inception, inception की जगह पे यहाँ पे डेट भी सिलेक्ट कर सकते हो। इंसेप्शन का मतलब जब से गाना बना है तब से मेरा उस पे राइट है, और अगर आपने किसी और से गाना खरीदा है तो आपके कॉन्ट्रैक्ट में एक पर्टिकुलर डेट होगी कि इस डेट से इस गाने के ओनर आप हो, तो आपको राइट्स बिगिन में वो डेट चूज करनी है। लेकिन अगर आपने खुद अपना सॉन्ग बनाया है तो इंसेप्शन से आप ही उसके ओनर हो। और राइट्स एंड कब हो रहे हैं कि आपका उस पर कॉपीराइट कब खत्म होगा। अगर उसकी कोई डेट है तो ठीक है, नहीं है तो आप सिलेक्ट करोगे परपेचुइटी। फिर आप territories of collection rights US already included, कि आप कहाँ कहाँ से टेरिटरीज में अपनी royalties कलेक्ट करना चाहते हो। हमें सिलेक्ट करना है वर्ल्ड वाइड, क्योंकि हम पूरी वर्ल्ड में से अपनी royalties कलेक्ट करना चाहते हैं। अब इसके बाद हमें ऊपर जाना है टॉप पे, और यहाँ पर आप देखो सारी चीजें आ गई हैं, बस एक रिलीज का सेक्शन नहीं है, यहाँ पे हमें ऐड करना है रिलीज। आगे चलने से पहले एक छोटी सी चीज अपने बारे में बताना चाहता हूँ कि रिसेंटली हमने एक super thirty batch for music producers launch किया है। इसके अंदर हम Music production, Audio Engineering यानी mixing and mastering and music business, इन सब चीजों की in person, in detail personalise classes देते हैं टू एवरीवन। एंड मैं पर्सनली देता हूं वो क्लासेस सबको। हफ्ते में दो क्लासेस होती हैं, छह महीने तक पूरा कोर्स चलता है और इस पूरे कोर्स की फीस है सिर्फ और सिर्फ thirty thousand four hundred. I know कि ये बहुत कम नहीं है नॉर्मली सबके लिए, बट यूजुअली जो रेट्स मिलते हैं सिर्फ Music production और Audio Engineering के कोर्स के, उससे कम फीस में पर्सनल क्लासेस के साथ आपको music business की नॉलेज भी मिलेगी जो और कोई नहीं देता है। So trust me, you want this course. ज्यादा टाइम तक ये विंडो खुली नहीं रहेगी इस कोर्स की, तो जब तक अवेलेबल है, और अगर आप करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहां जाकर चेकआउट कर सकते हैं और नीचे कॉन्टैक्ट नंबर भी मिलेगा, वहां पर जाकर आप हमें कॉन्टैक्ट करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं कोर्स की, या रजिस्ट्रेशन करना चाहें तो रजिस्टर कर सकते हैं। Let's get back to the video. अब एक्चुअल रिलीज की इन्फॉर्मेशन आएगी कि आर्टिस्ट कौन है, एल्बम का टाइटल क्या है, U P C E A N, ये आपको आपका music डिस्ट्रीब्यूटर देगा जब भी आप गाना रिलीज करोगे। तो U P C E N मैंने अभी रैंडमली डाल दिया है। रिलीज लेबल, किस लेबल पे रिलीज है सॉन्ग, कैटलॉग नंबर मतलब अगर एल्बम है तो कौन से नंबर पे सॉन्ग आ रहा है, वन, रिलीज डेट कब है इसकी, आज ही है, कंट्री क्या है, वर्ल्ड वाइड। अब इसके अंदर आप मल्टीपल सॉन्ग्स ऐड कर सकते हो, ऐड अनदर रिलीज, तो आप रिलीजेस ऐड कर सकते हो अगर वो एल्बम है। अगर वो सिंगल है तो डायरेक्टली आप एक गाने की डिटेल्स लिख के go to top and review पे जा सकते हो। तो यहाँ पे आप देखो सारी चीजें आ गई हैं। इसके बाद आपको सबमिट करनी है रिकॉर्डिंग। मैं नहीं करूंगा क्योंकि ये सब इन्फॉर्मेशन गलत है, तो गलत डेटा किसी को भी देना सही बात नहीं है। यहाँ पर जैसे ही आप सबमिट कर दोगे रिकॉर्डिंग, अभी मैं रिमूव कर रहा हूँ, जैसे ही आप सबमिट करोगे रिकॉर्डिंग उसके बाद आपको दो से तीन दिन तक वेट करना है। उसके बाद आपको वापस यहाँ पे आना है। अभी आपका काम खत्म नहीं हुआ है, अभी बस आपने soundexchange को बताया है कि ये ये रिकॉर्डिंग और रिलीजेस मैंने रिलीज करे हैं, सॉन्ग्स मैंने रिलीज करे हैं। अब आपको जाके उसको क्लेम करना है। यूजुअली हर जगह सिंगल स्टेप होता है, songtrust पे, I P R S पे, हर जगह आप बस जाते हो अपना सॉन्ग रजिस्टर करते हो एंड that's it. But यहाँ पे आपको सबमिट करना है पहले, उसके बाद दो तीन दिन बाद जब वो सबमिट अच्छे से हो जाएगा आपको वापस आके क्लेम करना है। वो कैसे करना है मैं बताता हूँ। अब यहाँ पे जाइए माई कैटलॉग पे, फिर आता है सर्च एंड क्लेम। अब आप दो तरीके से क्लेम कर सकते हो, जैसा मैंने पहले बोला था, एक एज एन आर्टिस्ट जो आपने काम किया है, आप एक आर्टिस्ट हो उस सॉन्ग में, या फिर as a R O. R O का मतलब राइट्स ओनर, जैसे कि एफ सीरीज, आर्टिस्ट माने के रोनी कक्कड़ जी। तो या तो आप एज रोनी कक्कड़ इसकी रॉयल्टी क्लेम करोगे या तो एज राइट्स ओनर क्लेम करोगे। और अगर आप दोनों हो, आप राइट्स ओनर भी हो, आप आर्टिस्ट भी हो, तो आप दोनों तरीके से इसकी royalties क्लेम करोगे। तो मैं पहले आपको एज एन आर्टिस्ट क्लेम करके दिखाता हूँ। आपने सीधा नीचे क्लेम पे जाना है, फिर आपने सर्च फॉर रिकॉर्डिंग्स पे जाना है। तो अब आपको यहाँ पे नाम डाल के सर्च करना है, फिर उससे रिलेटेड बहुत सारे गाने यहाँ पे आ जाएंगे। और ये वो सारे सॉन्ग्स हैं जो कि क्लेम नहीं किए गए हैं और आप ऐसे ही किसी भी सॉन्ग को क्लेम नहीं कर सकते, आपको अपनी ही रिकॉर्डिंग्स को क्लेम करना है। तो यहाँ पर जैसे ही आपका सॉन्ग आएगा आपको उस पर टिक करना है। मैं अभी क्लेम नहीं करूंगा because this is not my song. Tick करने के बाद ऑर्गेनाइज क्लेम पे जाना है, नीचे जो ऑर्गेनाइज क्लेम का बटन है वो आपसे पूछेंगे आगे जाके कि कितना परसेंटेज आप अर्न करते हो अपने पास और कितना परसेंटेज आपका है जो आप क्लेम कर रहे हो और आपने एग्जैक्टली क्या काम किया एज एन आर्टिस्ट, वो डिटेल दोगे, सबमिट कर दोगे तो फिर आपने उस ऑडियो को एज एन आर्टिस्ट क्लेम कर लिया है। अब आप अगर उसके राइट्स ओनर भी हो, अगर आप ही एफ सीरीज हो अपने गाने का, आप इंडिपेंडेंटली रिलीज करते हो तो आप ही हो अपने गाने के ओनर, तो आपको एज अ राइट्स ओनर भी रिलीज करना है। अपने राइट्स ओनर पे जाइए, नाम पे, फिर से सेम काम कीजिए, सर्च कीजिए, जितने भी गाने आएंगे उनमें से अपना गाना ढूंढिए। अगर नहीं आता तो यहाँ पे आर्टिस्ट नेम, ISRC नंबर भी डाल के आप अपने गाने को सर्च कर सकते हो। आपने गाना सिलेक्ट करना है, क्लेम पे जाना है। क्लेम के बाद अगेन नेक्स्ट पॉइंट पे वो पूछेगा कि आप ही राइट्स ओनर हो, आप कितना परसेंटेज ओन करते हो। उनको बताइए कि मैं हंड्रेड परसेंट ओन करता हूँ या फिफ्टी परसेंट अगर दो राइट्स ओनर है तो, एटसेट्रा एटसेट्रा। डिटेल्स डाल के सबमिट करनी है। अब फाइनली आपका सॉन्ग soundexchange में रजिस्टर्ड है और अब जो भी royalties non interactive streaming platform से आपके गाने की बनेंगी वो सब आपको आपके soundexchange के थ्रू आपके अकाउंट में मिलेंगे। और ये पूरा प्रोसेस है। सबसे पहले रिवीजन करते हैं। सबसे पहले तो अकाउंट बनाना है। अकाउंट बना लिया, एक्टिव हो गया, soundexchange डायरेक्ट का लिंक मिल गया। उसके बाद आपको सबमिट रिकॉर्डिंग पे जाना है, अपने रिकॉर्डिंग्स को सबमिट करना है डिटेल्स डाल के। सेकंड चीज, आपको उस रिकॉर्डिंग को क्लेम करना है एज एन आर्टिस्ट अगर आप उसमें आर्टिस्ट हो, एज अ राइट्स ओनर अगर आप उसके राइट्स ओनर हो या उसके पब्लिशर या लेबल हो जो गाने को कॉपीराइट ओन करता है, या फिर अगर आप दोनों हो तो दोनों के तरीके से आपको एक एक बारी क्लेम करना है। उसके बाद ही आपकी सही डायरेक्शन में रजिस्ट्रेशन होगी गानों की soundexchange पे। और अब इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप आपको करना है, that is subscribe this channel, press the bell icon and like the video अगर आपको पसंद आया मैंने जो भी आपको आज की वीडियो में बताया, दिखाया, समझाया। एंड उसके बाद please follow me on Instagram, उसका यूजर नेम आपको स्क्रीन पे यहीं कहीं दिखेगा और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और अगर आप मेरे प्राइवेट कम्युनिटी का पार्ट बनना चाहते हो, इनर सर्कल का पार्ट बनना चाहते हो, तो please follow my WhatsApp channel जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और उसका नाम है sirgamma हेडक्वार्टर्स। वहां पे काफी इंफॉर्मेशन, काफी चीजें मैं जो नई नई बताता हूँ, गिव अवेज, वो सब सबसे पहले व्हाट्सएप पर आते हैं और उसके बाद हर सोशल मीडिया पे पब्लिकली आते हैं। इनफैक्ट कोर्स की अनाउंसमेंट भी सबसे पहले वहां पे हुई थी, उसके बाद पब्लिकली होती है। तो अगर आप वहां का पार्ट बनना चाहते हैं तो please check out the link in description. And I guess that's it for today's video. I will see you next week, new video, new insight, नई इंफॉर्मेशन, नई नॉलेज के साथ। लेकिन अगर आप सब्सक्राइब करोगे तो। Till then take care, bye bye, see you in another video. Hopefully आप सब्सक्राइब कर चुके होगे अब तक। Bye bye.
Sirgamma got the music.